हेलो दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूं एक ऐसे एक्टर के बारे में जो टेक्निकल तो जेल में सजा काटने गए थे, लेकिन वह सजा के पीरियड उनके लिए किसी पिकनिक पीरियड से कम नहीं था। वैसे सजा से तो एक और एक्टर याद आ रहा है, जिन्होंने बड़े छोटे हर तरह के केस में बस बेल ही लिया है, फिर चाहे वो केस फ्रॉड का हो या इलीगल कंस्ट्रक्शन का। शायद भारत को चकमा देना इनके वकीलों के लिए बाएं हाथ का खेल रहा है। नंबर वन, संजय दत्त। जेल में सालों तक रहने की सजा मिलना लेकर उसके बाद भी पैरोल पर बार बार बाहर आना हर क्रिमिनल के लिए एक सपना होता है, लेकिन यह सपना पूरा हुआ सिर्फ संजय बाबा का। तभी तो इस एक्टर को जेल में रहने की सजा मिली। तब इन्होंने अपनी सजा में सिर्फ 132 दिन पैरोल पर बिताए और सिर्फ इतना ही नहीं, अच्छे बिहेवियर के चलते इनकी सजा भी कम कर दी गई थी। संजय दत्त पर उन्नीस सौ तिहत्तर में हुए ब्लास्ट के वक्त इलीगल हथियार रखने की वजह से टेररिस्ट पर लगा जा रहा वाला टाडा एक्ट लगाया गया था और उन्हें पांच साल की सजा सुनाई गई थी। लेकिन यह सजा उनके लिए मजे से कम नहीं है। रिपोर्ट के मुताबिक उस वक्त हालात उनके फेवर में इतने सही तरीके से किए गए थे, इस सबूतों को डिस्ट्रॉय करने के बाद भी उनके वकीलों का कहना था कि उन्हें तो टेररिस्ट न मानते हुए उनकी सजा को कम कर दिया जाए। लेकिन आप तो जानते हैं कि मुंबई में हुए सीरियल ब्लास्ट के वक्त संजय दत्त के घर से सीबीआई को 21 के प्रति 65.25 राइफल्स, एमआईएम पिस्टल और पिस्टल के लिए एक्स्ट्रा कार्टेज मिले थे। फिर भी उनके लॉयर का कहना था कि उनके घर से एक ही गंद मिली थी। इतने बड़े स्टार के वकील कुछ ऐसे तो कहेंगे नहीं ही, और शायद यही सोचकर कोर्ट ने संजय को टाडा पर से हटा दिया और उन्हें 2013 में साढ़े तीन साल के लिए जेल भेज दिया। नंबर टू, सलमान खान। भाई पर hit and run, black buck case के अलावा फ्रॉड केस और अपने फार्म हाउस में लीगल कैरेक्शन करवाने का भी केस चल रहा है। आप लोग अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाए उससे पहले मैं बता देता हूं, फ्रॉड का केस भाईजान की बीइंग ह्यूमन पर किया गया था, जहां कंप्लेंट करने वाले का कहना है कि उसे ट्रस्ट से दो से तीन करोड़ की ज्वेलरी लेकर उसे अपनी शॉप खोली थी, लेकिन जब वह वहां पहुंचा तो पिन ह्यूमन की शॉप बंद थी और तो और अपनी शॉप इन करने के लिए उसने ट्रस्ट के मालिक सलमान खान को बुलाया था, लेकिन इनॉग्रेशन पर सलमान की जगह उनके जीजा आ गए, जिसके बाद परेशान होकर शिकायत करने वाले इंसान ने फ्रॉड का केस रजिस्टर कर दिया। इसके अलावा भाई का फेमस हिट एंड रन कि इसके बारे में तो सभी जानते हैं, जहां भाई गाड़ी फुटपाथ पर सो रहे पांच लोगों को कुचलते हुए आगे बढ़ गई थी और बाद में पता चला कि वह गाड़ी सलमान नहीं, उनका ड्राइवर चला रहा था। और अब जब बात की जाए ऐतिहासिक ब्लैक बक्स को कैसे भूल सकते हैं, जहां फिल्म हम साथ साथ हैं की शूटिंग के वक्त उन्होंने दो काले श्रवण को मार दिया था। इस केस में कोर्ट ने पांच साल की सजा सुनाई थी, लेकिन तीन दिन बाद ही वह बेल पर बाहर आ गए थे।